नमस्कार आपका स्वागत है एश्या नीज इंडिया में आपके साथ मैं हून हूँ दिल्ली शराब नीदी केस के मनी लॉंडिंग मामले में गिरफतार एएपी नीता संजे सी को शुकरवार को राउज एवैनी कोट में पैश किया गया कोट ने संजे की नाएक हिरासत 10 नमबर तक बढ़ा दी पेशी के बाद कोट से बहार निकलते समय संजे सी ने कहा अगर मोदी जी की जांच हो जाए तो उने जिन्दगी बर जेल में रहना पड़ेगा मोदी जी एक भ्रष्ट देता है वे अडानी के साथ मिलकर बस्ताचार करते हैं संजे सी के वकिल ने बताया हमने कोट में तीन अप्लिकेशन लगाई थी जिने कोट में स्विकार कर लिया है कोट में पेशी से पहले आमादमी पार्टी की कारकरता उने संजे की रहाई की मांग को लेकर पार्टी कारलाई के बाहर विरोध प्रदर्शन किया एक कारकरता ने कहा हम नयपालिका में विश्वास करते हैं लेकिन कई बार प्रक्रिया सजा बन जाती है ये क्या है तारीक पे तारीक संजैसी को जल्द से जल्द बरी किया जाना चाहिए कारकरता ने ये भी कहा कि अब E.D.O.C.B.R. अजिस्तान पहुच गई है ये सिलसिला दोजाच 24 के लोकसबा चुनाओ तक जारी रहेगा एपी प्रदशन कारी भाषपा आफिस तक मार्च निकालने वाले थे लेकिन पुलिस ने उन्हें रोक दिया और हिरासत में ले लिया इसी के साथ बने है इश्योनिस इंडे के साथ बने बाद